जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 2022 में लगने वाले पहले सूर्य ग्रहण के बारे में, जो 30 अप्रैल 2022 को लगेगा। आज हम आपको बताएंगे 30 अप्रैल 2022 को लगने वाला सूर्य ग्रहण कितने बजे लगेगा और यह सूर्य ग्रहण किन किन देशों में दिखाई देगा, क्या ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं। इसके अलावा हम आपको इस सूर्य ग्रहण के सूतक काल के विषय में भी बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, साल 2022 में कुल 4 ग्रहण लगेंगे, जिनमें से 2 सूर्य ग्रहण और 2 चंद्र ग्रहण होंगे। और 30 अप्रैल 2022 दिन शनिवार को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा, जो वैशाख माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को लगेगा। ये एक आंशिक सूर्य ग्रहण होगा, जिसमें चंद्रमा सूर्य को आंशिक रूप से ढक लेगा। चलिए अब जान लेते हैं कि यह सूर्य ग्रहण कितने बजे लगेगा। तो भारतीय समय के अनुसार इस सूर्य ग्रहण की शुरुआत 30 अप्रैल 2022 की मध्य रात्रि के बाद यानी 1 मई की प्रातःकाल बारह बजकर पंद्रह मिनट पर होगी और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति 1 मई की प्रातःकाल चार बजकर सात मिनट पर हो जाएगी। चलिए अब जान लेते हैं कि यह सूर्य ग्रहण किन किन देशों में दिखाई देगा। तो दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण दक्षिणी पश्चिमी अमेरिका, पैसिफिक महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका में दिखाई देगा, लेकिन यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। इसीलिए इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा। इस सूर्य ग्रहण का धार्मिक दृष्टि से भारत में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा, वहां पर इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल ग्रहण शुरू होने के 12 घंटे पहले ही शुरू होगा और वहां पर रहने वाले लोगों को, खासकर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय खास सावधानी रखनी चाहिए। उन्हें ग्रहण के समय बाहर नहीं निकलना चाहिए। इसके अलावा सूर्य ग्रहण के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और ग्रहण के दौरान खाना पीना भी वर्जित होता है। इसीलिए ग्रहण शुरू होने से पहले अपने खाने और पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता डाल लें। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के दौरान अपने इष्ट देव, गुरुदेव का ध्यान करें, मंत्र जाप करें। इसके अलावा ग्रहण के समय रसोई से संबंधित काम नहीं करने चाहिए। इस दौरान नाखून काटना, कंघी करना आदि कार्य वर्जित होता है।
इस समय कपड़े धोना, बर्तन आदि नहीं धोने चाहिए और ग्रहण के समय सोना भी वर्जित होता है। सूर्य ग्रहण के समय भगवान की मूर्ति भी स्पर्श नहीं करनी चाहिए। इस दौरान मंदिर के कपाट बंद कर देने चाहिए और ग्रहण समाप्त होने के बाद गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करें और अपने पूरे घर को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करें। इसके बाद आप अपनी यथाशक्ति के अनुसार कुछ न कुछ दान भी अवश्य करें। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।